एपिसोड 8 यानी कि 8वें एपिसोड में आज हम यहाँ पे इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं हार्डवेयर क्या होता है, हार्डवेयर अपग्रेडेशन क्या होती है और Motherboard के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी आपको विजुअल करके दिखाई जाएगी। इसके बारे में डिटेल में जानकारी हम उससे पहले लें, इस वीडियो को स्टार्ट करें। 8वां एपिसोड ये है। उम्मीद करता हूँ आप CCC advance course के पिछले सारे सातों एपिसोड देख कर आए होंगे। चलिए इस वीडियो को हमेशा की तरह बिना बकवास के स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं हार्डवेयर। हार्डवेयर जैसा कि आप जानते हैं कि कंप्यूटर का जितना भी पार्ट होता है, यदि हम सॉफ्टवेयर को हटा दें तो वो सारा हार्डवेयर कहलाता है। कोई भी वो पार्ट हो सकता है, कोई भी पुर्जा हो सकता है, कोई भी मतलब इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, कोई भी जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं वो सारी एक हार्डवेयर के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, एक Motherboard हो गया, मॉनिटर हो गया, CPU हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ये सब हार्डवेयर है। और रैम हो गया, रोम हो गया, CPU हो गया, प्रोसेसर हो गया, माइक्रो प्रोसेसर हो गया, रैम हो गया, ठीक है, ये सब हार्डवेयर है। फ्लॉपी डिस्क हो गया, हार्ड डिस्क हो गया, ये सब हार्डवेयर है। चलिए हार्डवेयर को यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। Hardware which is abbreviated as HW, यानी कि हार्डवेयर को हम HW से भी लिखते हैं। ये आठवां एपिसोड है, मैं आपको बता दूं। ये एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं जिस बुक से आपको पढ़ा रहा हूं वो बुक यदि आप परचेज करना चाहें डिस्क्रिप्शन में लिंक है, 99 रुपए में है। आप ज़्यादा जानकारी के लिए इस बुक को जरूर चेकआउट करें। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Hardware which is abbreviated as HW refers to all physical components of a computer system. ये देखिए, हार्डवेयर सभी जो फिजिकल कंपोनेंट होते हैं एक कंप्यूटर में, उन सबको हम हार्डवेयर कहते हैं। Including the devices connected to it, हम उन डिवाइसेस को भी कहते हैं जो कंप्यूटर से जुड़ी होती हैं। ठीक है, including the devices connected to it. You can not create a computer or use software without using hardware. हम देखिए कोई भी जो सॉफ्टवेयर है उसको हम नहीं बना सकते हैं बिना यूज के हार्डवेयर के। मतलब ये हुआ कि मान लीजिए आपका मॉनिटर है, जैसे मान लीजिए आप मॉनिटर पे कोई प्रोग्राम करते हैं, कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं, तो उसके लिए हमें एक इंस्ट्रूमेंट चाहिए ना जिस पे हम बैठ के बनाएंगे, जिसमें हम कुछ करेंगे। तो हार्डवेयर के बिना सॉफ्टवेयर नहीं बनाया जा सकता है। You can not create a computer or use of software without using hardware. The screen on which you are reading the information is a hardware. जिस स्क्रीन पे आप इस वीडियो को देख रहे हो या जिस इंफॉर्मेशन को, ये जो इंफॉर्मेशन को आप पढ़ रहे हो वो, या फिर एक कंप्यूटर जिस पे आप पढ़ते हो वो हार्डवेयर का ही रूप है, जैसा कि मैंने आपको बताया monitor. What is hardware upgrade? Hardware upgrade क्या होता है? hardware upgrade हम जो है, ये देखिए hardware upgrade क्या होता है आप समझ लीजिए। A hardware upgrade refers to new hardware. Hardware upgrade एक नए हार्डवेयर को इंस्टॉलमेंट को कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपका कंप्यूटर है, उसमें 2 GB की रैम पड़ी हुई है। थोड़े दिन बाद आपको जरूरत पड़ी कि ये रैम जो है अच्छे से हमारी काम नहीं कर रही है, तो इसमें हम थोड़ा मतलब और इससे उच्च क्वालिटी की इसमें रैम डाल दें। मान लीजिए आपने सोचा कि 2 GB से अब इसकी 4 GB कर दें, तो उसी को कहा जाता है कि आप हार्डवेयर को अपग्रेड कर रहे हैं। तो ये सिर्फ कंप्यूटर में होता है, लैपटॉप में नहीं होता। यही फायदा होता है कंप्यूटर लेने से, ना कि एक लैपटॉप लेने से जिसमें कुछ नहीं हो सकता है।
हाँ, hardware upgrade refers to a new hardware or a replacement for the old one. वही बताया जा रहा है कि किसी पुराने को रिप्लेस कर दो, यानी कि उसकी जगह का दूसरा इंस्टॉल कर दो, ठीक है, ये हार्डवेयर अपग्रेडेशन कही जाती है। Or additional hardware develop to improve the performance of the existing hardware. Existing यानी कि जो अभी आपके में चल रहा है उसकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए जो भी आप हार्डवेयर उसकी जगह पर इंस्टॉल करते हो या रिप्लेस करते हो उसको हम हार्डवेयर अपग्रेडेशन कहते हैं। कई तरीके से यहाँ पर बताया जा रहा है। Common example of a hardware upgrade is a RAM upgrade that increase the computer total memory. जैसे कि एक अच्छा एग्जांपल रैम अपग्रेडेशन को है, जैसे कंप्यूटर में रैम को अपग्रेड किया जाए, 2 GB से 4 GB लगा दो तो पूरी पुरानी वाली हटा करके नई डाल दी। इस तरह से ये हार्डवेयर अपग्रेडेशन का एग्जाम्पल है। और आप मान सकते हो video card upgrade where the old video card is removed and replaced with the new one, जहाँ पे नए पुराने वीडियो कार्ड को हटा करके नया वीडियो कार्ड इंस्टॉल किया जाता है। Some of the commonly used hardware in your computer are described below. अब यहाँ पे हमें जो बहुत ही डिटेल में कंप्यूटर के हार्डवेयर के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Motherboard. Motherboard क्या होता है, जैसे कि आपको नाम ही से पता चल रहा होगा Motherboard. इसका काम ये होता है कि जितने भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं उनके जो काम है उनको वही काम करवाया जाए और उन सबको एक ही में जोड़े रखने का काम करता है Motherboard. मतलब ये हुआ कि मान लीजिए आपके जितने भी इनपुट डिवाइसेस कनेक्टेड हैं आपके कंप्यूटर से और जितने भी आउटपुट डिवाइसेस हैं कनेक्ट हैं कंप्यूटर से, उनको जो काम आता है उनसे वो काम करवाना और उनको मिलाकर एक ही मतलब ये प्लेट पे एक ही प्लेट पे मतलब उनको जोड़े रखना साथ ही में, ये काम होता है एक Motherboard का। ठीक है, सिंपल सा ऐसा समझ लो। अब चलिए डिटेल में पढ़ते हैं। The motherboard is generally a thin circuit board. Circuit board होता है, ये देखिए बोर्ड है, ये सर्किट बोर्ड होता है कंप्यूटर में, एक ये Motherboard होता है जहाँ पे सारे जो है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कनेक्टेड रहते हैं। इसी से जो है हम कंप्यूटर में जितने भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं कनेक्ट किए जाते हैं। The motherboard is generally a thin circuit, पतली सर्किट बोर्ड होता है that holds together almost all parts of a computer except input and output devices, जो कि इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के अलावा सभी कंप्यूटर के पार्ट्स को होल्ड करता है। All crucial hardware like CPU, memory, hard drive and ports for input and output devices are located on the motherboard. ये देखिए <clears throat> input और आउटपुट डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए पोर्ट की जरूरत होती है। पोर्ट का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए कोई भी पोर्ट का मतलब ये है, जैसे आपका जो कोई चार्जर होता है तो उसको लगाने के लिए जो है मतलब एक स्विच चाहिए होता है जिसमें वो लगाया जाता है, तो इसी को जो है यहाँ पे पोर्ट बताया गया है। तो अभी मैं सर्च कर लेता हूँ, काम नहीं दरअसल कर रहा है। तो Motherboard ports, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
Motherboard ports, तो ये आप देख सकते हो कि इनको हम पोर्ट कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपको कुछ भी इसमें लगाना है Motherboard में, तो उसके लिए पोर्ट्स बने होते हैं। जैसे यूएसबी लगाना है, आपको गाने सुनने वाली वो ईयरफोन लगाना है, हेडफोन लगाना है, और आपको HDMI cable लगाना है, और आपको मतलब जो पावर सप्लाई है वो देनी है, आदि इत्यादि बहुत सारे पोर्ट इसमें होते हैं, ठीक है, जिनसे हम आउटपुट इनपुट डिवाइसेस को कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये वही चीज बताई गई है। It is the biggest circuit board in the computer chassis. हाँ, तो ये सबसे बड़ा सर्किट बोर्ड होता है कंप्यूटर में, ठीक है, इसके अलावा कुछ नहीं होता। It allocates power to all hardware located on it and enables them to communicate with each other. यहाँ पे ये बताया गया है कि ये जो है एलोकेट करता है पावर को। जैसे कि मान लीजिए आपके कंप्यूटर में पावर दी जा रही है, ठीक है, सप्लाई दी जा रही है, उस सप्लाई को सब जितने भी लोग उससे कनेक्ट हैं उनको सबको मतलब उनकी जरूरत की पावर देना, ये भी इसका काम है। और ये कम्युनिकेट करता है, जैसे मान लीजिए एक इनपुट डिवाइस या आउटपुट डिवाइस से दूसरे से कनेक्ट करने में, कम्युनिकेट करने में, बातचीत करने में ये सहायता करता है motherboard. It is mean to hold the computer's microprocessor chip and let other computer component to it. इसमें जो है माइक्रो प्रोसेसर, जो कंप्यूटर की चिप होती है, जिसका मेन काम होता है कि आपकी कंप्यूटर की गति को तेज करना या धीमा करना, वो कंप्यूटर की माइक्रो प्रोसेसर पर ही डिपेंड करता है। जितना हाई पावर का होगा उतना ही आपका फास्टेस्ट कंप्यूटर चलेगा, ठीक है। तो ये माइक्रो प्रोसेसर जो चिप होती है वो भी एक इसमें ही लगी होती है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है ये यही चिप है, ठीक है, ये माइक्रो प्रोसेसर कहलाता है। दरअसल एक स्टैंड जैसा होता है, उसमें लगा करके दाब कर रख दी जाती है। सेमीकंडक्टर होती है, इसलिए इसको जब लगाया जाता है, मतलब इसमें सेमीकंडक्टर लोग होते हैं, आपके शरीर में जो है चार्ज होता है, इलेक्ट्रिक फ्लो होता है, उस तो इससे जो है दस्ताने पहनकर, ग्लव्स पहन करके इसको लगाया जाता है। उसके बाद इसको कस दिया जाता है और बहुत ही मतलब सावधानी से लगाया जाता है, वरना ये डिस्चार्ज भी हो सकती है। खैर, हाँ, तो there can be different types of motherboard based on the types and size of the computer. Size के आधार पर कंप्यूटर में बहुत तरह के Motherboard हो सकते हैं। So specific motherboard can work only with specific task processor and memory. एक अलग अलग कार्य के लिए अलग अलग टाइप के Motherboard होते हैं, स्पेसिफिक कार्य के लिए स्पेसिफिक Motherboard होते हैं। तो यहाँ पे आप Motherboard देख सकते हो, ठीक है। और मैं आपको अगेन बीच में बता दूं, यदि आपको जिस बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ, यदि आपको वो बुक चाहिए हो, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उसको चेकआउट जरूर करें, वहां से आप परचेज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यदि आपको नहीं समझ आ रहा तो बुक को परचेज करें तो आपको समझ आएगा। Component of a motherboard, component क्या है Motherboard के वो भी जरा समझ लीजिए। मतलब एक Motherboard में क्या क्या लगा होता है उसको हम विजुअल करके आपको दिखाएंगे ताकि आपको समझ आ जाए। तो देखिए एक Motherboard में होता है एक CPU Slot. CPU Slot से जुड़े होता है माइक्रो प्रोसेसर। ये देखिए CPU Slot है जो मैंने आपको वहां पे इमेज में दिखाया था, तो इसको मैंने जूम करके आपको दिखा रहा हूं कि एक Motherboard में इस तरह से जो है CPU Slot बना होता है। इसमें हम माइक्रो प्रोसेसर जो चिप होती है उसको यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं, इस पर रख देते हैं, उसके बाद इसको कस देते हैं और हमारा जो है माइक्रो प्रोसेसर में चिप जो है इंस्टॉल हो जाती है। It is provided to to install the CPU. ये CPU slot जो है प्रोवाइड कराता है installation of CPU. It is link between a microprocessor and motherboard. ये जो है माइक्रो प्रोसेसर और Motherboard को जोड़ने का काम करता है CPU slot. It facilitates the use of CPU and prevents the damage when it is installed or removed. Furthermore, it is provided with a lock to prevent CPU movement and a heat sink to dissipate the extra heat. यहाँ पे ये बताया गया है कि जो है डैमेज आपका मतलब होने से बचाता है, ये लॉक हो जाता है एक बार, ठीक है, उसके बाद ये मूवमेंट नहीं कर सकता, उधर से उधर हल नहीं सकता है। बात कर लेते हैं RAM Slot की। RAM Slot, जैसा कि आपको RAM Slot है तो स्लॉट रैम इसमें लगेगी, ठीक है। रैम क्या होती है आप जानते ही होंगे, रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो it is a memory slot or socket provided in the motherboard to insert or install the RAM. There can be two or more memory slots in a computer. जो Motherboard में जो है दो या दो से ज़्यादा मेमोरी स्लॉट हो सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए मेमोरी स्लॉट होता है, मतलब RAM Slot जो है रैम लगाने के काम आता है। जैसे मान लीजिए आपने दो दो, जैसे ये देख लीजिए स्लॉट बने हुए हैं, इसी में जो है इस टाइप की कुछ आपकी रैम होती है, आपको दिख रही होगी ये जो लगा रहा है, तो इसमें जो है रैम होती है। यदि आपने 2-2 GB की दो रैम इसमें लगा दी तो ये 4 GB आपका बनकर तैयार हो जाता है रैम, ठीक है। और रैम क्या होता है यदि आपको डिटेल में जानना है तो आने वाले वीडियो में पता चलेगा, अभी बस पढ़ते रहो। तो Expansion Slot का बात कर लेते हैं। Expansion Slot देखिए उस स्लॉट को कहते हैं जिसमें मान लीजिए जैसे आपका कोई कंप्यूटर है, उसमें आपने सारी चीजें जड़ दी, लेकिन उसके बाद भी यदि आपकी कमी पूरी नहीं हो पा रही है तो आप उसमें एक्सपेंशन कार्ड में और एक्स्ट्रा चीजें आप लगा सकते हो, जिससे आप अपनी क्षमता को और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। ये एक्सपेंशन कार्ड एक्स्ट्रा दिए रहते हैं हर एक Motherboard में। It is also called the bus slot और Expansion Slot. इसको देखिए बस स्लॉट भी कहते हैं, एक्सपेंशन पोर्ट भी कहते हैं। It is a connection और port on the motherboard. ये Motherboard पे होता है, जैसा कि होगा ही, बात साफ सीधी है। और which provides an installation point to connect a hardware expansion card. For example, you can purchase a video expansion card and install it into the expansion slot and then can install. मतलब यहाँ पे जो है आप परचेज करके मार्केट से अपना लगा सकते हो यदि आपकी आवश्यकताएं पूरी नहीं हो पा रही हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पे Capacitor की। Capacitor यानी कि धारिता। तो <clears throat> it is a made of two conductive plates and a thin insulator sandwiched between them. These parts are wrapped in a plastic container. क्या मतलब हुआ, ये देखिए एक Motherboard में आपने कई सारे Capacitor भी देखे होंगे। जैसे कि आप जो देख रहे हो, मैं यहाँ पे जो लिख नहीं सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे जो है चलेगा नहीं पॉइंटर। तो यहाँ पे ये जो है आप देख रहे हो बिंदुकियां जैसी वाइट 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 वाइट, तो ये सारी जो है Capacitor है। Capacitor होती है धारिता। Capacitor का काम क्या होता है, Capacitor जो होता है वो कुल मिलाकर ऐसे बनता है। ये होता है हमारा Capacitor, जिसमें दो प्लेटें होती हैं, एक पॉजिटिव होती है एक निगेटिव होती है। और ये जो Capacitor होता है प्लास्टिक से जो है इस तरह से बंद कर दिया जाता है। बंद करने के बाद इसमें दो जो है दो जो है इसमें पिन निकली रहती है। तो Capacitor का काम होता है स्टोरेज ऑफ चार्ज, चार्ज का जो है स्टोर करना। और इसका शायद फार्मूला जो होता है C is equal to Q upon V होता है, ठीक है। और Capacitor में जो है चार्ज को स्टोर कराया जाता है और जब हमें एकदम किसी चार्ज की जरूरत पड़ती है तो उस Capacitor के हम दे देते हैं, जिससे क्या होता है एकदम ये मतलब स्टार्टिंग में ही एकदम मतलब पावर दे देता है बहुत ज़्यादा। Capacitor का काम ये होता है चार्ज को स्टोर करके रखना, जरूरत पड़ने पर एकदम बहुत सारा चार्ज दे देना, लेकिन ये ज़्यादा समय तक नहीं दे सकता है। मतलब स्टार्टिंग करने के लिए किसी चीज़ की Capacitor की हमें जरूरत होती है। और भी बहुत सारे इसके यूज केस हैं, ठीक है। तो ये है। और इसका जो मात्रक होता है वो फैराडे होता है, फैराडे होता है, ठीक है, और माइक्रो फैराडे। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं Inductor की। Inductor यानी कि coil. It is an electromagnetic coil made of conducting wire wrapped around on iron core. Iron core पर लिपटा हुआ एक ये वायर होता है, ठीक है, इसको हम Inductor कहते हैं, Inductor (Coil), ठीक है। ये इस तरह से कुछ लिपटा रहता है, तो ये कंडक्टिंग वायर होता है, ठीक है। कंडक्टिंग यानी कि मतलब इसमें करंट आ सकता है, ऐसा वायर होता है। Inductor (Coil), Inductor है, ठीक है। Inductor जो है उसको कॉइल भी हम कहते हैं। हाँ, तो क्या, it is an electromagnetic coil, ये जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल होता है, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो है कॉइल होता है और made of a conducting wire, ये जो है चालक तार का बना हुआ होता है और रैप्ड होता है अराउंड ऑन आयरन कोर, एक लोहे पर जो है लिपटा रहता है। It acts as an inductor और electromagnetic magnet to store magnetic energy. ये मैग्नेटिक एनर्जी को स्टोर करने के लिए बना रहता है, मतलब मैग्नेटिक एनर्जी जो है इसमें स्टोर की जाती है, ठीक है। <clears throat> Magnetic energy को स्टोर करने के लिए इसका प्रयोग दरअसल किया जाता है Inductor (Coil का। और किसका बना होता है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं नॉर्थ ब्रिज की। नॉर्थ ब्रिज क्या होता है, और नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज ये सारे होते हैं, ठीक है। तो हाँ, साउथ ब्रिज भी होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज। नॉर्थ ब्रिज का काम क्या है, it is an integrated circuit that allows communication between the CPU interface, AGP and memory. ये CPU interface, AGP और मेमोरी के बीच कम्युनिकेशन करने के लिए होता है सर्किट, ठीक है। इंटीग्रेटेड सर्किट है कि में जुड़ा रहता है। Furthermore, it is also allows the South Bridge chip to communicate with the RAM, CPU and graphics controller. देखिए जो साउथ ब्रिज है, साउथ ब्रिज जो चिप है वो कम्युनिकेट करवाती है रैम, वो इंटीग्रेशन है रैम, CPU और Graphics Controller का। और जबकि नॉर्थ ब्रिज जो कम्युनिकेशन का काम करता है CPU interface, AGP and memory, जो कि इंटीग्रेटेड सर्किट है। तो यहाँ पे देखिए नॉर्थ ब्रिज है, कुछ ऐसा दिखता है, ये साउथ ब्रिज है। यदि नहीं दिख रहा है तो आप चाहें तो इस बुक को परचेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में एक बार लिंक को जरूर चेकआउट करें।
नेक्स्ट की बात कर लेते हैं USB Port क्या होता है। USB Port होता है जैसे आपकी पेन ड्राइव हो गया, ये सारी जो है USB Port होता है। इसमें आप अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हो लगा करके, मतलब कुल मिलाकर जो इस तरह के आपने देखे होंगे चीजें उसमें लग जाती हैं, कुछ भी हो। It allows you to connect hardware device, और इससे आप डाटा भी कंप्यूटर में सप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आपका इंटरनेट डेटा, मोबाइल डेटा इसमें जा सकता है आराम से। डेटा का ट्रांसफर भी उधर से उधर किया जा सकता है केबल डेटा के जरिए। तो USB Port होता है, इसमें USB cable आप लगा सकते हो, फिर चाहे किस टाइप की भी हो। It allows you to connect hardware devices like mouse, और हाँ ये जो है USB cable से हार्डवेयर डिवाइसेस भी कनेक्ट हो जाती हैं USB Port में। USB Port Motherboard पे होता है, पहले मैं बता दूं, ये सारी जितनी चीजें मैं पढ़ा रहा हूँ ये सब Motherboard में ही होगा। इसमें देखिए माउस भी इससे कनेक्ट हो जाता है, माउस में भी USB cable होती है, कीबोर्ड में भी USB cable होता है, ये सब कनेक्ट हो जाता है। अब बात कर लेते हैं PCI Slot का। PCI slot, it stands for peripheral component interconnect slot, इसको फुल फॉर्म ये है। It allows you to connect the PCI devices like modem, network hardware, sound and video cards. ये जो है आपके मॉडेम्स हो गया। मॉडेम्स क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपको इंटरनेट की सप्लाई, उसमें चिप लगा, सिम लगा करके आप उसमें चिप भी भर सकते हो, चिप भी लग जाती है, सिम भी लग जाती है, मॉडेम्स इसमें लग जाते हैं। Network hardware, sound and video card इसमें लग जाते हैं। ये PCI Slot होता है, ठीक है, ये देख सकते हो व्हाइट कलर के हैं, चार लगे हुए हैं, PCI Slot इनको कहते हैं। बात कर लेते हैं AGP Slot के। AGP Slot का फुल फॉर्म होता है accelerated graphic controller graphic port. It provides the slot to connect graphics card. AGP जो स्लॉट होता है वो आपको ग्राफिक कार्ड को इसमें कनेक्ट करने के लिए प्रोवाइड कराया जाता है। ग्राफिक कार्ड क्या होता है, जैसे आपका जो वीडियो, जो आपके डिस्प्ले पर जो भी इमेज या फोटो या फिर वीडियो जो भी आपके जब गेम आप खेलते हो तो उसमें जो बढ़िया बढ़िया एकदम इमेज बन के आती है वो ग्राफिक कार्ड का ही कमाल होता है। जितनी हाई पावर की आपकी ग्राफिक कार्ड होगी उतना बढ़िया आपको स्क्रीन पर चित्र बढ़िया मतलब आपको फोटो दिखेगी। ग्राफिक कार्ड का सिर्फ एक ही काम नहीं होता है कि चित्र आप उसको दिखाना, ग्राफिक कार्ड का काम ये भी होता है वो आपके कंप्यूटर सिस्टम में जैसे बहुत ही हाई परफॉर्मेंस वाले जो काम है, जैसे एनिमेशन बनाना हो गया और जैसे माइनिंग वगैरह हो गया, जैसे बिटकॉइन की माइनिंग हो गया, तो ये जीपीयू माइनिंग आपने सुनी होगी, वो भी काम एक ग्राफिक्स कार्ड करता है। तो ग्राफिक्स कार्ड के एक नहीं अनेक काम है, ठीक है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं Heat Sink की। Heat Sink क्या होता है, सिंक है तो it absorbs and disperse the heat generated in the computer processor. ये देखिए एक सिल्वर का जो है Heat Sink लगा रहता है, जो आप ये देखिए जितने भी कंपोनेंट मैं पढ़ा रहा हूं आपको ये सारे Motherboard पे ही है, ठीक है। ये देखिए आपके कंप्यूटर में जितना भी मतलब गर्मी मतलब उसमें होती है उस सबको एब्जॉर्ब कर लेता है, ये सिल्वर का बना रहता है Heat Sink. बात कर लेते हैं Power Connector. Power Connector जो है वो आपको सप्लाई को डायरेक्ट Motherboard में देता है, जिससे Motherboard से आपकी मॉनिटर में हो गया, यानी कि सारे कंपोनेंट में फैलाने के लिए पावर कनेक्ट जो है सप्लाई Motherboard में दी जाती है, जिसके बाद सब में वो फैल जाती है, ठीक है। Power Connector, ये देखिए Power Connector यहाँ पे लगा रहा है, लगा, ये देखिए ये जो है यहाँ पे Power Connector लगा हुआ है, ठीक है। तो <clears throat> हो गया। चलिए Power Connector आपको दिखा देते हैं। तो power connector in motherboard, power connector, तो इस तरह का कुछ Power Connector होता है। तो मैं ये देखिए, ये जो है Power Connector है, ये आपके Motherboard में लगा होता है। Motherboard से आप डायरेक्ट इसको लाइट जो इलेक्ट्रिसिटी है उससे स्विच करते हो, उसके बाद Motherboard से जितने भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस लगे होते हैं उनमें फैल जाती है करंट। तो यहाँ पे ये चलिए हो गया। अब बात कर लेते हैं CMOS Battery की। CMOS Battery क्या होती है? CMOS Battery एक हार्ड मतलब CMOS Battery आपके उसमें लगी होती है Motherboard में। इसका काम होता है, जैसे मान लीजिए आपने कभी सोचा है कि आपका जब कंप्यूटर बंद हो जाता है या फिर चालू हो जाता है तो उसमें टाइम कभी बदलता नहीं है। क्यों नहीं बदलता है? यानी कि उसमें कुछ लगा है बैटरी जो 24 घंटे चलती रहती है। तो ये CMOS Battery होती है, अच्छी होती है, ठीक है। और जब आपका कंप्यूटर बंद हो जाता है तब भी ये टाइम है उसमें मतलब चलता रहता है। और ये मतलब सिर्फ टाइम का ही नहीं, मैं टाइम का सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ, वो भी इसके काम होते हैं। It stands for complementary metal oxide semiconductor, metal oxide semiconductor की बनी रहती है। It is a memory that stores the BIOS setting such as time, date and hardware setting. Time, date और हार्डवेयर की जो सेटिंग है उनको स्टोर करने के लिए जो है बायोस एक तरीके से मान लीजिए अभी आपको पढ़ाऊंगा रैम रोम में, तो बायोस की जितनी भी सेटिंग होती है, टाइम, डेट और हार्डवेयर सेटिंग, इसको स्टोर करती है CMOS Battery. चलिए नेक्स्ट की बात कर लेते हैं SMPS। SMPS क्या होता है? Switched mode power supply, SMPS। चलिए SMPS जो है इस तरह से कुछ आपका दिखता है, आपने CPU में लगा हुआ देखा होगा कई बार। SMPS stand for switched mode power supply, इसका फुल फॉर्म ये। It is an electronic power supply that uses a switching regulator to convert electrical power efficiently. It is also known as switching mode power. देखिए वही फुल फॉर्म है बार। It is power supply unit, ये जो है पावर सप्लाई यूनिट है PSU, जो पावर को सप्लाई करता है। Generally used in computer to convert the voltage into computer acceptable range. Computer में जो है वोल्टेज को कन्वर्ट करने के लिए जितना जरूरत हो उस हिसाब से SMPS का प्रयोग किया जाता है। This device has the power handling electronic component that converts electric power efficiently. Switched mode, यार वही चीज लिखी हुई है। Switched mode power supply uses a grid power conversion technique to reduce overall power loss. देखिए आपको मतलब जितनी एफिशिएंसी आपको जरूरत है पावर की एक कंप्यूटर में, ताकि पावर जो है उसका लॉस ना हो, कोई मतलब बेकार की चीज मतलब बेकार आपकी जो है पावर ना जाए, इसलिए जितनी जरूरत होती है उसको वोल्टेज को कन्वर्ट करने के लिए SMPS का यूज किया जाता है। हटाओ। How does SMPS work? SMPS काम कैसे करता है? The SMPS device uses switching regulators that switches the load current on and off to regularize and stabilize the output voltage.
ये जो है वोल्टेज को, जैसा कि वही चीज़ बताई जा रही है कि वोल्टेज जो है उसको मैनेज करता है। The average of the voltage between the off and on produces appropriate unlike the, वही चीज़ देखिए दी गई है घुमा फिरा करके, ठीक है। Storage Controller की बात कर लेते हैं। Storage Controller जो होता है उस Storage controller of IDE, यहाँ पे जो है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट IDE का फुल फॉर्म दिया जा रहा है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। तो ये IDE आपने जब पाइथन या किसी की भी प्रोग्रामिंग की होगी तो उसमें भी जो है IDE जो है मतलब आपको उसमें लिखते हैं प्रोग्राम को, ठीक है, तो वो भी IDE होता है, यहाँ पे भी IDE है, ठीक है। Integrated development environment, SCI small computer system interface, और other type that control hard disk. Storage controller का काम होता है कुल मिलाकर कंप्यूटर में जितने भी हार्ड डिस्क होती हैं उनको कंट्रोल करना है, जैसे हार्ड डिस्क हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, CD रोम हो गया और other drives. The controller sits directly on the motherboard और ऑन एक्सपेंशन कार्ड। ये जो है <clears throat> Motherboard पे होता है, ठीक है, और एक्सपेंशन कार्ड में भी लग सकता है। यानी कि जितनी भी स्टोरेज डिवाइसेस होती हैं, स्टोरेज डिवाइसेस आगे आपको पढ़ने को मिलेंगी, बस वीडियो देखते रहिए, 8वां एपिसोड आ जाए। Graphics Controller, Graphics Controller जो है ग्राफिक्स को कंट्रोल करेगा, ग्राफिक कार्ड, ठीक है, ये ग्राफिक कार्ड है, यही GPU mining करता था। It produces the output for the monitor, ठीक है। Interface controller, interface controllers parallel, serial, USB firewire to connect the computer to external peripheral drive such as printer और स्कैनर्स। तो इंटरफेस को कंट्रोल करने के लिए पैरेलल, सीरियल, मतलब यानी कुल मिलाकर के इमेज वाली जो भी चीज़ें आपको मॉनिटर पर दिखती हैं या प्रिंटर या स्कैनर जैसी डिवाइसेस को मतलब कनेक्ट करने के लिए Interface Controller जो है काम करता है। क्या बात कर लेते हैं कंप्यूटर के ports के बारे में। कंप्यूटर के ports, तो ports यहाँ पे जो कंप्यूटर के हैं बताए गए हैं, एक होता है मतलब यहाँ पे सारी जितने भी ports आप बताए जाएंगे सारे Motherboard में आपको देखने को मिल जाते हैं सारे ports. इन ports से जो है तरह तरह के डिवाइसेस जो है इससे कनेक्ट की जाती हैं। इन पोर्ट का अलग अलग काम होता है। तो यहाँ पे मैंने 7, 8 और यहाँ पे जो है मैंने यहाँ पे आपको 11 तरह के पोर्ट आपको मैंने बताए हुए हैं। तो चलिए 11 तरह के पोर्ट को यहाँ पे समझ लेते हैं डिटेल में। तो 11 तरह के पोर्ट जो हैं, तो सबसे पहला पोर्ट है यहाँ पे Parallel Port. ये हमारा parallel port. As the name suggest, a parallel port is an interface that allows communicate or data transfer between a computer. Parallel port जो है ये जो एक इंटरफेस पोर्ट है, ठीक है, जैसे कि Interface Controller में आपने देखा था तो वही वाला है। That allows communicate or data transfer between a computer and a device. ये डेटा ट्रांसफर के लिए एक डिवाइस में और कंप्यूटर के बीच काम किया करता है। इन अ पैरेलल मैनर, समानांतर क्रम में डेटा ट्रांसफर करने के लिए। Through more than one communication line, for example a printer port is a parallel port.
प्रिंटर जो है पोर्ट जो है वो Parallel Port का एक उदाहरण है, ठीक है। एग्जाम्पल्स ऑफ Computer Ports देख लीजिए, ये PS2 port है। As the name suggest it was introduced. देखिए यहाँ पे क्या हुआ है कि Parallel Port में प्रिंटर में जो है डेटा भेजा गया, तभी तो उसने प्रिंटिंग निकाली, तो ये डेटा ट्रांसफर के लिए और इंटरफेस को जो है आपने निकाल दिया प्रिंटर से, Parallel Port हो गया। और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कंप्यूटर के पोर्ट्स के। PS2 port, PS इस तरह से नाम लिखा है PS2 port. As the name suggest it was introduced with IBM's personal system 2 series of computers. These connectors are colour coded. ये जो है कलर कोडेड होते हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हो, blue, blue, green. Green was for mouse. ये जो है ग्रीन वाला जो है ये IBM company द्वारा जो है पर्सनल सिस्टम के लिए यूज किया, मतलब लाया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था। ग्रीन वाला माउस कनेक्ट माउस के लिए है और पर्पल वाला जो है ये वाला ये कीबोर्ड के लिए है। Besides this it is a DIN connector with 6 pins. At present it is superseded by USB port. लेकिन आजकल जो है इनका उपयोग नहीं होता, ये पुराने जमाना में होता रहा है। तब क्या होता, अब जो है USB port का उपयोग होने लगा है, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको अभी इस पहले पढ़ाया। यह है VGA port. VGA port क्या होता है? यह है VGA port, ठीक है, VGA। तो VGA, this port is commonly found in computers, projectors and high definition. VGA port यह है प्रोजेक्टर को कनेक्ट करने के लिए, जैसे मान लीजिए आपको मतलब कुल मिलाकर टीवी, जैसे टीवी को कनेक्ट करने के लिए, तो इसमें यानी कि आपको जो स्क्रीन पे आपको चित्र दिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है। It is a deep sub connector called DR15। इसमें 15 जो है ये पिन होती हैं, ठीक है, देख सकते हो आप इसमें। तो ये as it has 15 pins which are arranged in 3 rows, जो तीन जो है रो में अरेंज होती हैं, with 5 pins in each row. 5 जो रो होती हैं, 5 पिन है प्रत्येक रो में होती हैं। It was most often used to connect CPU and CRT monitors. जो है मॉनिटर्स को कनेक्ट करने के लिए CPU से, यानी कि Motherboard से मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए, यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो जो मॉनिटर की स्क्रीन पर जो आपको शो हो रहा है उसमें जो इमेज आ रही है वो कनेक्ट करने के लिए Motherboard से इसका उपयोग किया जाता है, यानी कि मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए CRT monitors हो गया जैसे example. Still most of the LCD and LED monitors come with VGA port. अभी भी जो है LCD और LED जो मॉनिटर हैं वो का आते हैं VGA port के साथ। VGA port आपका कनेक्ट होता है मॉनिटर Motherboard से, फिर आपका एक स्क्रीन जो है आता है जो दिखता है। However these ports don't assure high picture quality as VGA can carry only analog video signals up to resolution of 648 and 480। देखिए जो VGA port होते हैं, VGA port की जगह आजकल जो है HDMI cables आने लगी हैं। दरअसल टीवी में भी लगा होता है, यदि आपने टीवी में अपनी कभी देखा होगा तो VGA, वो तो हालांकि आजकल HDMI cable आने लगी है। इसमें क्या होता है VGA port में आपके जो स्क्रीन पे पिक्चर है वो उतनी मजा नहीं आती, मतलब बहुत डेटा जो है एनालॉग रफ्तार में दौड़ता है, इसलिए मजा नहीं आती है। लेकिन HDMI जो केबल है आजकल वो फास्टेस्ट होती है VGA port के मुकाबले, तो आजकल HDMI cable का ज़्यादा चलन है। As the demand and emphasis on video quality kept growing, the VGA ports were gradually replaced by more advanced ports. जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि मोस्ट जो एडवांस चीजें आने लगी हैं, जैसे कि HDMI cable हो गया और डिस्प्ले पोर्ट्स हो गया, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया क्या होता है। बात कर लेते हैं डिजिटल वीडियो इंटरफेस की। डिजिटल वीडियो इंटरफेस यानी कि DVI, it is a ये DVI है, ठीक है। क्या है DVI? Digital क्या था? Digital video interface. It is another interface between a CPU। ये जो है दोबारा दूसरा एक है जो इंटरफेस प्रोवाइड कराता है CPU को, तो एंड अ मॉनिटर, ठीक है। ये बिल्कुल वही है VGA की तरह है, लेकिन इसमें समझ लीजिए क्या होता है, काम वही करता है। It is a high speed interface that is developed to transmit the lossless video signals. ये भी देखिए वीडियो सिग्नल्स को प्रेषित करता है and to replace analog digital video signal transmission through VGA technology. VGA technology के द्वारा ये ट्रांसमिशन करता है वीडियो सिग्नल्स को, ठीक है। ये देखिए रिप्लेस लेकिन इसने कर दिया है, डिजिटल वीडियो सिग्नल्स ही भेजता है। ये जो है डिजिटल वीडियो सिग्नल भेजता है, जबकि हमारा VGA जो था वो एनालॉग डिजिटल वीडियो सिग्नल भेजता था। ये है फर्क इसमें, ट्रांसमिशन थ्रू VGA, ठीक है। The DVI interface can be of three types based on the signal transmitted by DVI जो है वो तीन तरह के हो सकते हैं, DVI first, DVI D, DVI A। The DVI first support combined digital and analog signals. DVI देखिए सबकी एक विशेषता है, DVI तीन तरह के होते हैं। DVI first जो है वो आपको डिजिटल और एनालॉग सिग्नल जो है दोनों का कंबाइन होता है, जबकि DVI A जो है वो सपोर्ट करता है एनालॉग सिग्नल्स सिर्फ, DVI D support करता है सिर्फ डिजिटल सिग्नल्स। तो ये DVI तीन तरीके के होते हैं। VGA से एक आधुनिक टेक्नोलॉजी है VGA के मुकाबले देखा जाए DVI। Mini DVI क्या होता है? As the name suggest it is smaller than a commonly used DVI port. एक कॉमनली आमतौर पे यूज होने वाले DVI port से एक ठीक ठाक, मतलब उससे ठीक है इस और छोटा है, ठीक है। It is a 32 pin, sorry it is a 32 pin port developed by Apple. ये देखिए एप्पल के द्वारा मिनी DVI develop की गई है। इसमें 32 पिन होते, 32 पिन होती हैं, ठीक है, 32 पिन पोर्ट होता है। ये डेवलप की गई है एप्पल के द्वारा as a substitute to mini VGA port. ये मिनी VGA port का एक सब्स्टिट्यूट मतलब तरीके से। It can transmit various types of signal such as S video, VGA and composite signals using respective adapters. तो यहाँ पे जो है एडाप्टर इसमें तरह तरह के होते हैं, उन एडाप्टर्स के द्वारा आप इसमें कई तरह के सिग्नल्स भेज सकते हो मिनी DVI के जरिए, ठीक है। एडाप्टर्स का इसमें काम है, ठीक है। एडाप्टर्स जैसे लगाओगे वैसे आप सिग्नल यहाँ पे भेज सकते हो, चाहे आप दोनों का एक ही तरीके से भेज दो, चाहे एक सिग्नल भेजो, डिजिटल चाहे भेजना चाहो, चाहे एनालॉग भेजना चाहो, चाहे दोनों को मिलाकर भेजना चाहो, एडाप्टर लगाओ, तमाशा देखो, बस यही है। तो मिनी DVI हो गया। अब बात कर लेते हैं डिस्प्ले पोर्ट की। This interface allows transmitting a video and audio from a device to a display screen.
तो ये जो है वीडियो और ऑडियो को एक डिवाइस से डिस्प्ले स्क्रीन पर भेजने का काम करता है, ठीक है। तो ये जो है वीडियो डिस्प्ले स्क्रीन पर दिखाने का काम करता है वीडियो एंड ऑडियो को। It is an advanced display technology that is developed as a substitute for older interface such as DVI and VGA. ये DVI और VGA से भी एडवांस है। Display port. A display port can be seen on laptops, desktops, computers, tablet, monitors. It has a 20 pin connector and offers a better resolution than DVI port. DVI port से भी देखिए VGA से एडवांस है DVI, DVI से एडवांस है डिस्प्ले पोर्ट। इसमें 20 पिन कनेक्टर होता है, 20 पिन 20। अब बात कर लेते हैं पांचवें नंबर का RCA connector. RCA connector इस तरह का होता है, ठीक है। ये RCA connector उस तरह का लग रहा है जैसे पुराने जो टीवी होती थी उसमें जो वीडियो ऑडियो सिग्नल को भेजने के लिए दो तरह की पिन होती थी, तो ये RCA connector उस तरह का लग रहा है। अब हम यहाँ पे जो है कंपोनेंट ऑफ वीडियो देख लेते हैं, कंपोनेंट वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है <clears throat> RCA connector के बारे में ज़्यादा कुछ दिया नहीं गया है, तो लेकिन इस तरह का दिखता है, ठीक है। ये लगभग आपको पुराने ज़माना के अगर टीवी की याद आ रही हो तो उसमें जो है इस तरह के जो ऑडियो वीडियो सिग्नल भेजने के लिए, फिर उसके बाद सीडी में जो लगते थे उस तरह का लग रहा है। बात कर लेते हैं कंपोनेंट वीडियो, वीडियो के कंपोनेंट। तो this interface allows splitting video signals into 3 channels. ये जो है एक कंपोनेंट जो वीडियो है इस तरह का, जो इसमें 3 पिन होती हैं, ठीक है, PR CR PB CB Y। तो इसमें क्या होता है, ये जो अलाउ करता है आपको स्प्लिट करने में, यानी कि आप वीडियो सिग्नल्स को जो है 3 चैनल में बांट सकते हो, ठीक है, 3 चैनल पे बांट सकते हो, स्प्लिट कर सकते हो, तोड़ सकते हो वीडियो सिग्नल को, ठीक है। The component video generally has 3 colour coded. तो जो ये कंपोनेंट वीडियो जो होता है, कंपोनेंट वीडियो का नाम ही है, ठीक है। इसमें 3 ये इस तरह की लगी होती हैं, ठीक है, ये और ये वीडियो सिग्नल को 3 भागों में तोड़ देता है <clears throat> 3 channel में। Component video generally has 3 colour coded, ये 3 कलर कोडेड होता है, ब्लू रेड एंड ग्रीन, यानी कि RGB। ऐसे आप याद कर लीजिए, RGB का अक्सर आप यूज देखोगे। Each slot receives and then transmits a particular component of the video signal. प्रत्येक जो स्लॉट है वो रिसीव और ट्रांसमिट करता है एक पर्टिकुलर कंपोनेंट को वीडियो सिग्नल का, ठीक है। और इसमें 3 भागों में तोड़ दिया जाता है वीडियो सिग्नल को। It offers high quality videos, it offers high quality videos than composite video and carry both analog and video video, digital video signal. ये दोनों तरह के सिग्नल, एनालॉग और डिजिटल वीडियो सिग्नल को कैरी करता है और ऑफर करता है आपको हाई क्वालिटी वीडियोज। तो ये कंपोनेंट वीडियो था। अब बात कर लेते हैं HDMI port. HDMI port हम आपको पहले भी बता चुके हैं, ये एक एडवांस, आजकल जो सबसे ज्यादा आप देखते हो HDMI cable का ही होता है, जिससे बढ़िया एकदम quality high speed data transmit होता है, आपको इंटरफेस एक बढ़िया मिलता है। HDMI cable high definition media interface is a digital interface developed to connect high definition devices such as digital cameras, gaming console, etc to computers and TVs with HDMI ports. टीवीओ में आपने देखा होगा आजकल जो आपकी जो एडवांस टीवी आती हैं, तो LED हो LCD हो, उसमें आपने HDMI cable का ही देखोगे यूज। तो ये है HDMI cable. Beside this it can carry uncompressed video and uncompressed और uncompressed audio signal. ये बिना दबाए, दबाए का मतलब क्या होता है? दबाए का मतलब ये होता है, जैसे मान लीजिए आपका जब मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेता हूं कि Telegram या व्हाट्सएप जब आप चलाते हो, जब आप कोई भी फोटो इधर से उधर भेजते हो तो फोटो की साइज कंप्रेस हो जाती है, दब जाती है, क्योंकि वो एक मैसेजिंग ऐप है, ना कि आपका उधर से उधर फोटो डिलीवर करने का काम है, ठीक है। तो कंप्रेस हो जाती है, यानी कि दाब करके उधर से उधर बस फोटो तो देखनी है ना, तो कंप्रेस कर देता है। कभी ट्राई करके देखना, वही चीज यहाँ पे बताई जा रही है, बिना कंप्रेस किए ये जो है डेटा को उधर से उधर ट्रांसमिट करता है और आपको एक बढ़िया इंटरफेस प्रोवाइड कराता है। तो ये हो गया HDMI port. An advanced version of HDMI such as 2.0 can transfer video signals of up to resolution of 496 into 2160। तो इसका HDMI 2.0 भी आ चुका है, जो उससे एडवांस होता है। बात कर लेते हैं USB की। USB का फुल फॉर्म है यूनिवर्सल सीरियल बस। अब इसमें मैं ज़्यादा भेजामारी करूंगा नहीं, क्योंकि USB हर कोई जानता है। USB तीन तरह की होती है, 2.0, 1.1, 3.0। ज़्यादा जानकारी के लिए इस बुक को आप चाहो तो परचेज कर सकते हो, ठीक है। इस बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप इसको पढ़ सकते हो। USB आजकल हर कोई जानता है, बच्चा बच्चा जानता है, ठीक है, इसमें कोई बताने की चीज नहीं। USB simple सा बस लगाओ, कनेक्ट करो, डाटा ट्रांसफर करो, वीडियो मोबाइल डेटा ट्रांसफर करो। या RJ45 होता है, RJ45 का भी एक स्विच होता है, ठीक है। It is an Ethernet style network पर port found on the computer and other devices such as router, switches. तो जैसे कि आपका रूटर हो गया, it is an Ethernet style network, ये एक ईथरनेट स्टाइल नेटवर्क पोर्ट है, ठीक है। RJ45 found on the computer, Ethernet style network port है जो कंप्यूटर में फाउंड पाया जा सकता है, RJ45 and other devices. और ये कंप्यूटर के अलावा अदर डिवाइसेस में पाया जा सकता है, जैसे कि राउटर पे हो गया, स्विचेस पे हो गया। This port allows your computer to interact on or communicate with other computers and networking devices where Ethernet networking is required. तो ये एक कंप्यूटर से अदर कंप्यूटर को जोड़ने में, कम्युनिकेट करने में, नेटवर्किंग को साझा करने में इस ईथरनेट स्टाइल नेटवर्क का उपयोग किया जाता है। जहां पे भी ईथरनेट नेटवर्किंग का जो है रिक्वायरमेंट होता है वहां पे काम कर जाता है RJ45।
Its full form is registered jack 45। It is also known as the Ethernet port. इसको हम ईथरनेट पोर्ट भी कहते हैं, नेटवर्क जैक, और मतलब इसके कई नाम है यार, देख लो jack 45। It has 8 pins, इसके पास 8 पिन होती हैं। Accordingly the RJ45 cable comprises 8 separate wires of different colours. तो जो है RJ45 जो केबल होती है, जो शामिल होती है, उसमें 8 सेपरेट वायर होते हैं, अलग अलग तरीके के वायर होते हैं और डिफरेंट कलर भी उनका होता है। Besides its full form is registered jack 45। ठीक है, तो इसमें जो केबल लगती है उसके 8 अलग अलग तरीके के रंग के वायर होते हैं। Beside this it looks telephone jack, ये टेलीफोन जैक की तरह लगता है इसके अलावा। ठीक है, however it is slightly wider than it. ठीक है, हटाओ। RJ11, तो RJ11 का यहाँ पे देख लेते हैं। RJ11, it is also a registered jack which is often used in interface for modem. ये इंटरफेस प्रोवाइड करने के लिए मॉडम के लिए उपयोग किया जाता है। ये भी एक रजिस्टर्ड जैक है। ठीक है, और ये है हमारा ऑडियो जैक, जो कि आपको जैसे आपको सॉन्ग सुनने हैं, ईयरफोन हेडफोन को अटैच करने के लिए। ऑडियो जो जैक होता है ना, वो दो तरह का होता है, एक फीमेल जैक होता है, एक मेल जैक होता है। ये भी मैं आपको जानकारी यहाँ पे दे दूं। ऑडियो जैक जो होता है वो दो तरह का होता है, एक 2.5 mm होता है, एक 3.5 mm होता है। तो मैं आपको ये ऑडियो जैक दरअसल मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके कभी काम आएगा कि ये दो तरह के होते हैं, एक होता है मेल और दूसरा होता है फीमेल। तो कभी कभी क्या होता है, जब आप कंप्यूटर से अपना ईयरफोन या हेडफोन अटैच करते हो तो वो आपका चलता नहीं। आप कहते हो कि ईयरफोन खराब है, हमारा फोन खराब है, ये खराब है, वो खराब है। खराब कुछ नहीं है, वो दरअसल जो है कुछ लोगों को पता नहीं होता है। तो ये दो तरह के होते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए किस तरह से दिखते हैं, मेल और फीमेल दो तरह के जो है ऑडियो जैक होते हैं। तो मैं आज वही आपको दिखा रहा हूँ, मेल एंड फीमेल। ये आपको जानकारी जो है पता होनी चाहिए, दो तरह के होते हैं, male and female audio jack. तो आप फर्क देखिएगा, ये पिन जो है दो तरह की दिखती है, तभी आपका जो है काम नहीं करता है। तो ये दरअसल मेरे साथ हो चुका है, तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको काम आए। तो ये देखिए इस तरह के दो जैक होते हैं। ये देखिए इसमें एक जो है मेल है जबकि एक जो है फीमेल है, सॉरी इसमें कुछ नहीं है। हाँ, तो इसमें मैं आपको यहाँ पे कोई एग्जांपल मिल जाए तो ये जो है, ये भी जो है, तो सबसे पहले male audio jack to female, तो यहाँ पे जो है मिल नहीं रहा है। तो सबसे पहले चलिए एक एक करके मैं देख लेता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले लिख लेते हैं male audio jack, male audio jack. तो सबसे पहले मेल ऑडियो जैक मैं दिखा देता हूँ। तो मेल ऑडियो जैक सबसे पहले देख लीजिए। ये देखिए जिस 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 कंप्यूटर में आपका जो जैक लगा होगा उसमें वही ईयरफोन उसी जैक का सपोर्ट करेगा, याद रखिएगा। तो मेल जैक जो होते हैं वो इस तरह के होते हैं। ये है मेल जैक। मेल जैक कुछ इस तरह से दिखता है, आप देख लीजिए। आप फीमेल जैक देखिएगा, इसमें तीन देखिए स्प्लिट, तीन जगह पर स्प्लिट है। और फीमेल ऑडियो जैक जो है वो इस तरह का दिखता है।
ये देखिए फर्क होता है, इसलिए आपका कनेक्ट नहीं कभी कभी करता है, तो वो आपका जिस जैक का लगेगा वही कनेक्ट करेगा। फीमेल ऑडियो जैक तो आप सर्च करके देख लीजिएगा, ठीक है। हाँ ये देखिए फीमेल ऑडियो जैक है, तो इसमें शायद फर्क आप जो है मोबाइल स्क्रीन पर अच्छे से देखिएगा, मैंने आपको जो था वो दिखा दिया। मेल और फीमेल दो तरह के होते हैं, 2.5 mm 3.5 mm। उम्मीद करता हूं आपको Motherboard के सारे कंपोनेंट, Motherboard के सारे पोर्ट्स आज आपको सारे डिटेल में मैंने समझाए, सारे बताए। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। और साथ ही में जो इस बुक से मैं पढ़ा रहा हूं उस बुक को यदि आप परचेज करना चाहो डिस्क्रिप्शन में जरूर लिंक दिया है, उसको चेकआउट जरूर करें।